दोस्तों, Samsung अपना market share smartphone industry में क्यों खो रहा है? OnePlus, Xiaomi जैसे जो उनके competitors हैं, उनसे ज्यादा phones बेच रहे हैं हाला कि Samsung बहुत सालों से इंडिया में है, number one पे रह चुका है लेकिन अभी नहीं है, क्योंकि उनकी जो pricing होती है दोस्तों इतनी ज्यादा होती है, पूछिए मन दोस्तों, Samsung ने आज launch कर दिया है उनका दुनिया का सबसे पहला quad camera वाला smartphone इंडिया में Galaxy A9 2018 दोस्तों, ऐसे नहीं है, कि ये smartphone जो है अच्छा नहीं है ऐसा भी नहीं है, या जो भी मैं कह रहा हूँ, ये ऐसा नहीं है कि हमारे पास smartphone review के लिए नहीं आया इसलिए हम कह रहे है, ये मेरे honest opinions है दोस्तों अगर आप phone के पास देखोगे, A9 के पास बहुत अच्छा phone है 6.3 इंच की AMOLED स्क्रीन है, infinity display है, beautiful colors है अगर colors आप देखोगे, gradient colors बहुत अच्छे है quad camera तो है ही, जो अच्छे होने ही वाले है, अच्छे होंगे ऐसे मैं expect करता हूँ क्योंकि obviously 4 अलग-अलग sensors है Samsung का phone है, Samsung के cameras है, तो अच्छे होंगे fast charging है, NFC है, 3800 mAh की battery है dedicated SD card slot है, Dolby Atmos audio है so overall it is a great phone, लेकिन दोस्तो इसमें आता है Snapdragon Qualcomm 660 का processor, 660 का processor दोस्तो which is about an year, year and a half volt, एक साल पुराना है जो आजकल 15,000, 14,000 के phones में भी आता है 6 GB RAM है, dedicated SD card slot है, 128 GB storage है इसमें लेकिन 660, at least 670, 710 दिया होता जो आजकल 16,000, 17,000 के phone में है, वो भी नहीं है 845 दोस्तो, processor ये सबसे important चीज होती है एक phone में और Poco F1 दोस्तो, 845 प्रोसेसर के साथ आता है 845 प्लस 6 GB RAM वाला phone उसका मिलता है आपको 20, 21,000 में offers होंगे तो 20,000 के नीचे भी मिलता है और आपको Galaxy A9 जो SD 660 पे है वो मिलता है 6 GB वाला version 37,000 को 36,990 और इनका जो 8 GB वर्जन है वो मिलता है 39,990 आने 40,000 का अब कोई भी पता नहीं, Samsung के fans होंगे वो लेंगे लेकिन आप OnePlus क्यों नहीं लोगे 40,000 का OnePlus में तो सभी कुछ है, flagship level का processor है, दिखने को अच्छा है, अच्छा brand भी है या फिर 10,000 नीचे और कम करके, 10,000 बचाके Poco F1 ले लोगे, gaming phone वगेरे चाहिए तो आप Samsung का Galaxy A9 क्यों लोगे? आप मुझे कमेंट्स में बताइए, reason अगर आपको A9 लेना है, तो आप क्यों लोगे? और दोस्तों, Xiaomi का Poco F1, OnePlus 6 या 60 ये छोड़िए आप मैं कहता हूँ, आप LG का ThinQ ले लीजे, Asus Zenfone 5Z ले लीजे ऐसे बहुत सारे phone है, इतने अच्छे अच्छे, इनसे ज्यादा अच्छे specification है, अच्छा processor है जो आपको 30,000, 35,000 में मिल रहे हैं फिर से दोस्तों कहता हूँ, कि भाई, review unit हमारे पास नहीं है इसलिए हम ये video कर रहे हैं, ऐसे नहीं है बहुत सारे पहले जो Samsung के phones आये हैं, they have always been overpriced जमाना बदल गया है, 6-7 साल पहले अगर ऐसी pricing रखते थे, ऐसे phone के लिए मतलब उस वक्त के जो specifications थे, उस हिसाब से रखते थे, ठीक था लेकिन Xiaomi, Honor, Huawei, ये सब Chinese smartphones company आने के बाद, बदल गया है माहूल ये जो market है, ये बदल गया है, Samsung has to understand the change circumstances और उस हिसाब से उन्होंने pricing रखनी चाहिए, जैसे मैंने कहा, A9 बहुत अच्छा phone है लेकिन price is out of the world, out of the world ये जो नहीं रखनी चाहिए थी अगर ये 30,000 के करीब आता था, मैं 30,000 कह रहा हूँ, याद रखिये actually मैंने 25,000 कहना चाहिए, लेकिन फिर भी 29,000, 30,000 तक आता था तो मैं कहता था, ठीक ठाक है, 25,000 तक आता था, मैं कहता, सही में, अच्छा है even though it has 660, बाकी के features उसके अच्छे हैं इसलिए but 37,000, 40,000, far too much, मेरे हिसाब से ये जो phone है, at least 10,000 रुपए से overpriced है आपको क्या लगता है, ये मुझे जरूर बताईएगा वैसे दोस्तों, अगर अगर Samsung के fan हो और अभी भी ये सुनने के बाद भी आपको लेना है कोई problem नहीं, link मैंने नीचे description में दी हुई है, आज से pre-order चालू हो गए इसे दोस्तों, ये एक quick opinion वीडियो था, अगर आप भी मेरी राय के साथ सहमत हो, like करना मत बूलिए, नए हो, ऐसे आप वीडियो लाते रहते हैं, subscribe ज़रूर कर दीजेगा चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक, keep trackin